सत्ता का लालच Congress और एनसी को एक गठबंधन में राष्ट्र के सम्मुख प्रस्तुत करता है। आज नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ Congress के गठबंधन के चलते भारत के गृह मंत्री जी ने और भाजपा के कार्यकर्ताओं ने कुछ सवाल Congress पार्टी से किए हैं। नेशनल कॉन्फ्रेंस की ये घोषणा है कि वो जम्मू कश्मीर से धारा 370 दोबारा वापस लाकर अशांति का माहौल न सिर्फ जम्मू कश्मीर में बल्कि राष्ट्र भर में लाने का दुस्साहस करेंगे। क्या धारा 370 का पुनः स्थापन होना, दोबारा धारा 370 लागू करना, क्या Congress पार्टी की यह मंशा है? क्या Congress पार्टी कश्मीर में नौजवानों से बात करने के बजाय वो लोग जो आतंकवाद को बढ़ावा देते हैं, वो लोग जो पाकिस्तान के साथ वार्ता कहने करने की बात करते हैं, क्या नेशनल कॉन्फ्रेंस के इशारे पर Congress पार्टी को अलगाववाद को बढ़ावा देने का, समर्थन करने का इरादा है? क्या Congress पार्टी एलओसी ट्रेड शुरू करने के नेशनल कॉन्फ्रेंस के निर्णय को फिर से बॉर्डर पार से आतंकवाद और आतंकवादियों के इकोसिस्टम को समर्थन मिले, क्या Congress पार्टी का यह इरादा है? जिन लोगों ने आतंकवादी घटनाओं में योगदान दिया, पत्थरबाज थे, क्या Congress पार्टी नेशनल कॉन्फ्रेंस के चलते उनको सरकारी नौकरी में बहाल करके फिर दहशत का एक माहौल लौटाना चाहती है?
धारा 370 हटने के बाद दलित, गुज्जर, बकरवाल, पहाड़ियों के साथ भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने न्याय करवाया। क्या Congress पार्टी का आरक्षण विरोधी चेहरा सामने आया है? क्या Congress दलित, गुज्जर, बकरवाल, पहाड़ियों के आरक्षण को समाप्त करके नेशनल कॉन्फ्रेंस के इशारे पर अपने गठबंधन के चलते ये पाप करने वाली है? क्या Congress पार्टी चाहती है कि शंकराचार्य पर्वत का नाम तख्ते सुलेमान हो और हरि पर्वत का नाम कोए मारन हो? क्या Congress पार्टी फिर भ्रष्टाचार की आग में जम्मू कश्मीर को झोंकना चाहती है और सिर्फ गिने चुने परिवारों के हाथ में कमान सौंपने के समर्थन में है? क्या Congress पार्टी जम्मू और घाटी के बीच भेदभाव की राजनीति का समर्थन करती है एनसी के चलते? नेशनल कॉन्फ्रेंस की कश्मीर को ऑटोनॉमी देने की जो विभाजनकारी सोच है, क्या Congress पार्टी उस सोच का भी समर्थन करती है? धारा 370 के हटने के बाद भारत ने, भारतीयों ने अपने राष्ट्रीय संकल्प को पूरा किया कि कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक एक निशान, एक प्रधान और एक संविधान रहेगा। क्या नेशनल कॉन्फ्रेंस के चलते Congress पार्टी अलग झंडे के वादे का समर्थन करती है? हम आशा करते हैं कि भारतीय जनता पार्टी ने आंतरिक सुरक्षा, राष्ट्रीय स्वाभिमान और जम्मू कश्मीर की जनता के साथ लोकतांत्रिक ढांचे में न्याय हो, ये जो पहल की है, इस शांति को और विकास के इस पथ पर अग्रसर जम्मू कश्मीर की जनता को और देश की जनता को Congress पार्टी जवाब जरूर देगी।
An unholy alliance came together to pursue power. The Congress Party and the National Conference came together and announced an alliance that has given rise to many questions. The National Conference speaks of a different flag. Does the Congress Party support the National Conference's promise of a separate flag for Jammu Kashmir? The National Conference has publicly announced that they will reinstate Article 370 and Article 35A. Does the Congress Party support the National Conference's agenda of breaking India? The National Conference speaks about LOC trade while Pakistan continues to nurture terrorism and an ecosystem that is aligned with terrorists. Does the Congress Party support the Pakistani agenda that has been pronounced on many platforms of creating unrest in Jammu Kashmir? Does the Congress Party support reinstatement of those whose relatives are involved in terror activity and stone pelting in government jobs? Does the Congress Party want Shankaracharya Hill to be known as Takht Suleiman and Hari Parbat to be known as Kohe Maran? Does the Congress Party, in its support to the National Conference, want to push back the economy of Jammu Kashmir back into the hands of a few families whose corruption bleeded the taxpayers of India? Does the Congress Party support the National Conference's politics of discrimination between Jammu and the Valley? Does the Congress Party support the dangerous divisive politics of the National Conference of giving autonomy to Kashmir?
Congress party needs to answer if the National Conference's agenda of restoration of Article 370 is acceptable to the Congress party. Does it also mean that the Congress party stands against reservation? Does the Congress party support the National Conference's promise of ending reservations for Dalits, Gujars, Bakarwals and Pahadi communities? We all know that every Indian has resolved incessantly that we as one nation have one constitution, one flag. Does the Congress party believe not in one constitution, but do nishan, do pradhan, and do samvidhan? The unholy alliance gives rise to many a question. Not only the people of Jammu Kashmir, but the entire nation awaits the answers from the Congress party. I'll now leave the floor open for questions.
कोई प्रश्न हो तो सादर आमंत्रित है।
एक हटके है इस इस विषय से हटके है।
आनंद पांडे,
इस विषय पे किसी का कोई प्रश्न हो, फिर दूसरे विषयों पर मैं बोल दूंगी।
अब पीयूष इंडिया टुडे।
जी,
मैम, ये सवाल जो है Congress की तरफ से भी और कई और लोगों की तरफ से भी पूछा जा रहा है कि बीजेपी और पीडीपी का भी अलायंस हुआ था, उसको अनहोली अलायंस वो लोग पहले से भी कहते रहे हैं, बट अभी Congress और नेशनल कॉन्फ्रेंस का भी हो रहा है। आप इस आरोप को किस तरह देखते हैं?
भारतीय जनता पार्टी धारा 370 हटाएगी, ये वर्षों वर्ष तक हमारे संकल्प पत्र का हिस्सा रहा है। ये हमारा सौभाग्य है कि हमने अपने उस संकल्प को पूरा किया और धारा 370 को हटाया। धारा 370 पर हमने कभी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया। हमने कहा था हमारी सरकार आने पर हटाया जाएगा और हमने अपने वादे को पूरा किया।
और कोई प्रश्न? आनंद पांडे।
मैम, आपके सहयोगी हैं प्रदीप देव वर्मा, उन्होंने कहा है कि त्रिपुरा से और नॉर्थ ईस्ट से जो बांग्लादेशी हैं उनको हम लोग हटाएंगे और हटाना चाहिए।
इंटरनल सिक्योरिटी के विषय पर मुझे लगता है वर्तमान जो परिस्थिति है जियोपॉलिटिकली, एमएचए और एमईए इस पर टिप्पणी दे तो बेहतर होगा। जी,
मैम, वेस्ट बंगाल पे है, ममता बनर्जी बहुत समय से संदीप घोष को बचाती आ रही हैं और अभी एक लेटर भी सामने आया है, 2022 में पर्सनली बर्थडे विश किया था संदीप घोष को।
देखिए, बहुत सारे प्रश्न अब सामने आ रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट की जो प्रोसीडिंग्स सार्वजनिक हुई हैं उसके चलते कई लोग इस बात से भी आहत हैं कि माता-पिता को एफआईआर करना पड़ा, बार-बार माता-पिता भी गुहार लगा रहे थे। ये भी पब्लिक डोमेन में आया है कि इस व्यक्ति के खिलाफ विजिलेंस के पास भी काफ़ी लेटर्स और कम्युनिकेशन गए हैं, क्योंकि वर्तमान में इन्वेस्टिगेशन चल रहे हैं सीबीआई के माध्यम से भी, और अब प्रश्न उठता है कि सुप्रीम कोर्ट में भी क्या निर्णय होगा। मुझे लगता है कि बंगाल में राशन स्कैम हो चुका है, एजुकेशन स्कैम हो चुका है, ऐसा लगता है कि अब बहुत ही जल्द हेल्थ स्कैम के भी कई परतें खुलने वाली हैं। धन्यवाद जी।